Yugandhar Shri Krishna अर्थात हजारों वर्षों से व्यक्त एवं अव्यक्त रूप से भारतीय जनमानस में व्याप्त एक कालजयी चरित्र, एक युग पुरुष। Shri Krishna चरित्र के अधिकृत संदर्भ मुख्यतः Srimad-Bhagavata, Mahabharata, Harivamsa और कुछ अन्य पुराणों में मिलते हैं। इन सब ग्रंथों में पिछले हजारों वर्षों से Shri Krishna चरित्र पर सापेक्ष विचारों की मनगढ़ंत परतें चढ़ती रही। यह सब अज्ञानवश तथा उन्हें एक चमत्कारी व्यक्तित्व बनाने के कारण हुआ। फलतः आज Shri Krishna वास्तविकता से सैकड़ों योजन दूर जा बैठे हैं। Shri Krishna शब्द ही भारतीय जीवन प्रणाली का अनन्य उद्गार है। आकाश में तपता सूर्य जिस प्रकार कभी पुराना नहीं हो सकता, उसी प्रकार Mahabharata कथा का मेरुदंड यह तत्वज्ञ वीर भी कभी भारतीय मानस पटल से विस्मृत नहीं किया जा सकता। जन्मतः ही दुर्लभ रंगसूत्र प्राप्त होने के कारण कृष्ण के जीवन चरित्र में भारत को नित्य नूतन और उन्मेषशाली बनाने की भरपूर क्षमता है। Shri Krishna जीवन के मूल संदर्भों की तोड़ मरोड़ किए बिना क्या उनके Yugandhar रूप को देखा जा सकता है? क्या उनके स्वच्छ नीलवर्ण जीवन सरोवर का दर्शन किया जा सकता है? क्या गीता में उन्होंने भिन्न भिन्न योगों का मात्र निरूपण किया है? सच तो यह है कि Shri Krishna के जीवन सरोवर पर छाए शैवाल को तार्किक सजगता से हटाने पर ही उनके Yugandhar रूप के दर्शन हो सकते हैं।
तो अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को इमीडिएटली लाइक और कमेंट्स भी कर दें। इससे हमारा मोटिवेशन कंसिस्टेंटली बढ़ता है। अगर आपको लगता है कि यह वीडियो दूसरों लोगों की लाइफ में हेल्प कर सकता है तो उन्हें इस वीडियो को शेयर भी करें। जल्द ही मिलेंगे और भी बेहतर वीडियो के साथ। Thank you so much.